दोस्तों स्वागत है आप सभी का Facts With Amit Pathak में। अगर आप भी फ्री tablet स्मार्टफोन का इंतजार कर रहे हैं तो योगी सरकार का आप बड़ा ऐलान आप ध्यान से समझ लें, क्योंकि उत्तर प्रदेश में दो करोड़ छात्र छात्राओं को फ्री tablet स्मार्टफोन जो मिलेगा उसमें आपको बता दें ये पांच साल में पूरा दो करोड़ छात्रों को मिलने वाला है। ये एक साल में दो करोड़ छात्रों को ना मिलकर पूरे पांच साल में मिलेगा और हर साल 40 लाख विद्यार्थियों को tablet स्मार्टफोन दिया जाएगा। जी हां, जरा आप इसको ध्यान समझ लें, क्योंकि योगी सरकार के इस निर्देश के बाद बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो इंतजार कर रहे थे कि कब मिलेगा tablet स्मार्टफोन। अब इसके बारे में ये लेटेस्ट अपडेट है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हर साल 40 लाख विद्यार्थियों को tablet स्मार्टफोन दिया जाएगा। और आपको बता दें IT व इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग ने सरकार को भेजा है प्रस्ताव। संकल्प पत्र के अनुसार दो करोड़ को होना था वितरण और यही वितरण अब आपको 40-40 लाख लोगों को मिलेगा पांच साल तक और कुल मिलाकर दो करोड़ छात्रों को ये लाभ मिलने वाला है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रदेश में स्नातक, स्नातकोत्तर, तकनीकी, डिप्लोमा, कौशल विकास, पैरामेडिकल और नर्सिंग सहित अन्य पाठ्यक्रमों के लगभग 40 से 50 लाख विद्यार्थियों को हर साल स्मार्टफोन और tablet बांटे जाएंगे। आपको बता दें IT और इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग के वित्त वर्ष 2022-23 में tablet व स्मार्टफोन वितरण करने का प्रस्ताव सरकार को भेज दिया है। तो बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि किसे tablet स्मार्टफोन मिलेगा। तो जो बीए बीकॉम बीएससी कर रहे हैं, एमए एमकॉम कर रहे हैं या फिर बीएड कर रहे हैं, पैरामेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं, कौशल विकास के स्टूडेंट्स हैं या नर्सिंग की कोई पढ़ाई कर रहे हैं, बी फार्मा, डी फार्मा, इन सभी छात्रों को tablet स्मार्टफोन मिलेगा। तो अगर आप भी इस चीज की तैयारी कर रहे हैं तो आपको tablet स्मार्टफोन मिलने वाला है। लगभग पांच हजार करोड़ रुपए का हर साल होगा खर्च। सूत्रों के मुताबिक दो करोड़ tablet या स्मार्टफोन एक ही वर्ष में वितरित करने से सरकार पर अत्यधिक वित्तीय आर्थिक भार आएगा और यही कारण है कि पहले दौर के अनुभव को देखते हुए इतनी बड़ी संख्या में स्मार्टफोन tablet एक वर्ष में उपलब्ध कराना मुश्किल होगा। इसी को देखते हुए विभाग ने हर साल 40 लाख से 50 लाख tablet स्मार्टफोन वितरण करने का प्रस्ताव रखा है। इस पर हर साल सरकार को करीब पांच हजार करोड़ रुपए का खर्च आएगा। फिलहाल विभाग के अपर मुख्य सचिव अरविंद कुमार ने बताया कि योजना पांच वर्ष चलेगी और इससे दो करोड़ का लक्ष्य हासिल किया जा सकेगा। दो हजार बाईस तेईस के लिए बजट स्वीकृति और प्रशासनिक अनुमति का प्रस्ताव भेज दिया गया है। मंजूरी मिलते ही नए सिरे से मापदंड तय करके टेंडर की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। यानी एक बार फिर से नए सिरे से tablet स्मार्टफोन के लिए रजिस्ट्रेशन होगा और जिन छात्रों को tablet स्मार्टफोन का रजिस्ट्रेशन हो गया है, मैसेज आ गया है, उनको तो फिलहाल मिलेगा। लेकिन लोक कल्याणकारी संकल्प पत्र में जो स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के तहत पांच वर्ष में लगभग दो करोड़ विद्यार्थियों को tablet स्मार्टफोन मिले थे, उनको नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो अगर आप इस वर्ष बारहवीं पास हो रहे हैं, बीए बीकॉम बीएससी, पैरामेडिकल, कौशल विकास या फिर बीएड के स्टूडेंट हैं या फिर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, सभी को tablet स्मार्टफोन मिलेगा। तो साथ ही प्रवेश परीक्षाओं, प्रतियोगी परीक्षाओं या भर्ती परीक्षाओं की जानकारी के साथ उनके आवेदन में भी उसमें मदद मिलेगी। तो एक इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो आपके साथ शेयर किया गया है। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। फिलहाल कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।